Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya Silai Designs। फ्रेंड्स, हम लोगों की बेसिक सिलाई कोर्स की हम लोगों ने 25 क्लास कंप्लीट कर लिया है। ये हमारी 26वीं क्लास है। तो हम लोगों ने इस blouse की कटिंग पिछली वाली क्लास में किया था। आज हम लोग उसी blouse की सिलाई सीखेंगे। तो जैसे हमने कट किया था सेम वैसे ही हमने अपना फ्रंट पार्ट उठा लिया है और उठाने के बाद उसको हम मेन फैब्रिक और अस्तर वाले फैब्रिक को जोड़ लेंगे। तो हमने मेन फैब्रिक को सीधे साइड में यानी कि उल्टे साइड में हमने अपने अस्तर को रखा था, जैसे हमने रखा था सेम वैसे ही उठाया है और बस यहाँ पर हम सिलाई लगा रहे हैं। तो बिल्कुल साइड साइड से बड़ी बखिया से हम यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे। अगर आपसे डायरेक्ट नहीं बनता है तो आप पहले हाथ से सिलाई लगा लीजिएगा, उसके बाद यहाँ पर मशीन से, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है इसे हम कट करके बाहर निकाल देंगे। तो बस इस तरह से हमें पूरे फिनिशिंग के साथ में बिल्कुल अस्तर वाले कपड़े के बराबर से मेन फैब्रिक को कट कर लेना है। तो इस तरह से ये हमने कट कर लिया है। अब कट करने के बाद यहाँ पर हमको हुक पट्टी और आई पट्टी लगानी होगी। तो इसके लिए हम जो हमने बीच में बिल्कुल सेंटर पर लाइन ड्रॉ किया है उसके दोनों साइड से हम सिलाई लगा लेंगे और फिर बीच से इसे कट कर लेंगे। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर कटिंग कर लिया है। अब हम एक एक पार्ट कंप्लीट करेंगे। तो ये हमारा टक्स है। तो इसकी देखो यहाँ पर कहीं पे भी झोल नहीं होना चाहिए हमारे कपड़े में। अब हमको बस नीचे वाले टक्स में सबसे पहले सिलाई लगाना है। तो इस तरह से पकड़ेंगे। पकड़ने के बाद यहाँ पे हाथ से प्रेस कर लेना है और यहाँ पे हमें सिलाई लगाना है। तो अगर हैवी साइज का है तो यहाँ पे आपको एक इंच कम मतलब हाफ इंच पर यहाँ पर सिलाई लगाना है, कपड़ा दबना चाहिए। और अगर यहाँ पर आपका नॉर्मल है तो फिर हाफ इंच से कम कपड़ा दबाना है। अब जैसे हमने ये वाला टक्स लगाया सेम ऐसे ही बचे हुए तीनों टक्स कंप्लीट कर लेंगे। तो देखो टक्स में हमें हमेशा डबल सिलाई लगा देनी होती है जिससे कि हमारा टक्स ये खुले नहीं। तो इस तरह से ये हमारे चारों टक्स कंप्लीट हो गए हैं। अब जैसे हमने ये वाला टक्स कंप्लीट किया है सेम ऐसे ही दूसरा वाला पार्ट भी कंप्लीट कर लेंगे। तो ये हमारे दोनों पार्ट कंप्लीट हो गए हैं। अब हम यहाँ पर हुक पट्टी और आई पट्टी लगाएंगे। तो देखो हुक पट्टी के लिए हमें सिर्फ अस्तर वाले कपड़े की ज़रूरत पड़ेगी और हमें आई पट्टी के लिए मेन फैब्रिक और अस्तर दोनों की ज़रूरत पड़ेगी। तो इधर हमारी ये लगेगी आई पट्टी और इधर हुक पट्टी। तो सबसे पहले हम अपनी हुक पट्टी लगा लेते हैं। तो यहाँ पर हमने अपनी हुक पट्टी लिया और इस तरह से रखा। यहाँ पर हमको एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए पूरे में सिलाई लगा लेनी है। अब ये सिलाई लगाने के बाद जो हमारा मार्जिन है उसको हम पट्टी की साइड को फोल्ड करेंगे, ऊपर से सिलाई लगा देंगे। अब हमारी जो पट्टी है इसको हम इस तरह से अंदर की साइड को फोल्ड करेंगे, हाथ से प्रेस करेंगे और फिर ये पट्टी हमारी पूरी अंदर की साइड को हमें फोल्ड कर देना है। अब इस तरह से फोल्ड करने के बाद हाथ से प्रेस करेंगे। अब हम यहाँ पर बड़ी बखिया से सिलाई लगा देंगे क्योंकि बाद में हमें यहाँ पे तुरपाई करनी होगी तो ये सिलाई हमें खोलनी होगी, ठीक है। तो इस तरह से ये हमारी हुक पट्टी कंप्लीट हो गई है, देख सकते हो आप। अब हम यहाँ पर आई पट्टी लगाएँगे। तो आई पट्टी के लिए हमने यहाँ पर सबसे पहले अपनी पट्टी कंप्लीट करनी होगी। तो मेन फैब्रिक और अस्तर वाले फैब्रिक को पूरे को बड़ी बखिया से यहाँ पे सिलाई लगा देना है दोनों पट्टियों में और फिर यहाँ पर जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा होगा उसे हम कट कर देंगे। तो ये हमारी पट्टी कंप्लीट हो गई है। अब हम इस पट्टी को ऐसे रखेंगे। तो देखो सीधा साइड दोनों को अंदर की साइड को रखना है और फिर यहाँ पर अच्छे से बराबर से मिलाते हुए एक पैर का मार्जिन लेते हुए हमने सिलाई लगा लेनी है। ये हमने यहाँ पर सिलाई लगाया। अब हम इसको पूरा ओपन करेंगे और ये जो मार्जिन है इसको हम पट्टी की साइड को फोल्ड करेंगे, आगे से फिर से इस तरह से फोल्ड करेंगे और हाथ से प्रेस कर देंगे। इसके बाद फिर इसको हम अंदर की साइड को फोल्ड करेंगे ऐसे और हाथ से यहाँ पे हमें प्रेस कर देना है। अब यहाँ पर हमको प्रेस करने के बाद फिर से ऊपर से यहाँ पे हमें सिलाई लगा देना है। तो इस तरह से ये हम यहाँ पे सिलाई लगा दिए हैं। तो इस तरह से आपको यहाँ पे सिलाई लगाना है। ये देख सकते हो आप, ये हमारी आई पट्टी भी कंप्लीट हो गई है। तो हुक पट्टी और आई पट्टी हमने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है। तो अब ये पट्टी कंप्लीट करने के बाद हमको हुक पट्टी को अपने आई पट्टी के ऊपर रख के यहाँ पे बड़ी बखिया से सिलाई लगा लेनी है, जिससे कि हमारा कपड़ा इधर उधर नहीं होगा। तो ये हमारा फ्रंट पार्ट कंप्लीट हो गया है। अब हम अपना बैक पार्ट ले लेंगे। तो जैसे हमने बैक पार्ट को रखा था सेम वैसे ही उठा लेना है। उठाने के बाद यहाँ पे हमको बिल्कुल साइड साइड से सिलाई लगाना है। तो देखो ये जो हमने नीचे का पार्ट रखा हुआ है, जो हमारी डिज़ाइन है, तो इतनी सिलाई वहाँ पे अस्तर को इस बराबर से रखना है जिससे कि हमारी पूरी डिज़ाइन blouse में ही रहे, बिल्कुल भी कटे नहीं, ठीक है। तो इस तरह से ये हमारी सिलाई पूरी लग चुकी है। इसके बाद जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे हमें कट कर देना है। तो देखो जो मैं गले का कपड़ा नहीं निकालती हूँ पहले कटिंग करते समय, तो यहाँ से मैं जैसे जो भी blouse में लटकन डिज़ाइन बनाने होते हैं तो इसी कपड़े से मैं बना लेती हूँ, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको हमने ऐसे रखा तो ये हमारा फ्रंट बैक पार्ट भी इतना कंप्लीट हुआ। अब हम यहाँ पर डॉट कंप्लीट करेंगे। तो बस जैसे हमने निशान लगाया वहीं से इस तरह से नीचे से बराबर करते हुए ऐसे, और बस यहाँ पर हमको हाथ से प्रेस करना है और यहाँ पर हमें बिल्कुल तिरछे में सिलाई लगा देना है, जैसे हमने डॉट के लिए सिलाई लगाया था। तो इस तरह से ये हमारा एक डॉट कंप्लीट हुआ। सेम ऐसे ही दूसरे वाले डॉट पे भी सिलाई लगा लेना है। तो इस तरह से फोल्ड करना है और सिलाई लगाना है। तो ये हमारे दोनों डॉट कंप्लीट हो गए हैं। अब ये हमारा बैक पार्ट कंप्लीट हो गया है। तो अब हम अपने बैक पार्ट को साइड में रखेंगे। तो front part back part complete करने के बाद हम अपनी स्लीव्स भी पहले तैयार कर लेते हैं। तो देखो यहाँ पर हमने जैसे स्लीव्स रखा था, सीधे साइड में हमारा स्लीव्स का कपड़ा, वो अस्तर का कपड़ा मेन फैब्रिक के सीधे साइड में रखा हुआ है। अब हम क्या करेंगे, जो हमारी डिज़ाइन है बिल्कुल डिज़ाइन के साइड से हम यहाँ पे सिलाई लगाएंगे। इस तरह से ये हमने यहाँ पे सिलाई लगाया। अब हम क्या करेंगे, इसको पूरा ऐसे ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद जो हमारा मार्जिन है उसको हम अपनी स्लीव्स वाले यानी कि अस्तर के साइड को फोल्ड करेंगे, सिलाई लगा देंगे ऊपर से।
और इस तरह से सिलाई लगाने के बाद अब हम अपने कपड़े को ऐसे ऊपर से ऐसे रखेंगे और सीधे साइड से ऊपर से सिलाई लगा देंगे। इसके बाद अब हम उल्टे साइड को ऐसे लेंगे और लेने के बाद यहाँ पर हमें मेन फैब्रिक और अस्तर वाले फैब्रिक को जोड़ देना है और यहाँ पर हम बड़ी बखिया से सिलाई लगा देंगे। तो बस इस तरह से यहाँ पे हमें पूरे में सिलाई लगा लेना है और जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है इसे भी हमें कट करके निकाल देना है। तो ये हमारी स्लीव्स तैयार हो गई है, देख सकते हो आप। अब जैसे हमने ये वाली स्लीव्स तैयार किया है, सेम ऐसे ही दूसरी स्लीव्स भी तैयार कर देंगे। तो ये हमारी दोनों स्लीव्स तैयार हो गई हैं। अब हम इस स्लीव्स को ऐसे फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद यहाँ पे हमें बिल्कुल आस्तीन का नाप डालना है। तो जो भी आपका नाप हो यहाँ पे नाप डाल दीजिएगा। तो इस तरह से यहाँ पे आपको जो स्लीव्स की पूरी गोलाई होती है उसका दूसरा भाग करके निशान लगाना होता है और ऐसे लाइन ड्रॉ करेंगे तिरछे में और यहाँ पर हमें सिलाई लगा देनी है। तो ये हमारी फिटिंग भी कंप्लीट हो जाएगी स्लीव्स की। तो जैसे हमने इसमें कंप्लीट किया सेम ऐसे ही दूसरी वाली स्लीव्स भी कंप्लीट कर देंगे। अब हम स्लीव्स को सीधी कर लेंगे। तो इस तरह से ये मैंने स्लीव्स को सीधी कर लिया है। अब हमको स्लीव्स सीधी करके लेना है और उसको साइड में रखना है। अब हम फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट कंप्लीट कर लेंगे। तो ये जो हमारा बैक पार्ट है उसको हमने सीधे साइड को ऊपर को रखा है और जो हमारा फ्रंट पार्ट है उसको हमने सीधा साइड अंदर की साइड को रखा है। अब इसके बाद यहाँ पे हमें शोल्डर जोड़ना है तो हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए यहाँ पे हम सिलाई लगा लेंगे। तो बस इस तरह से यहाँ पे हमें सिलाई कंप्लीट कर लेना है। दोनों शोल्डर हमें यहाँ पे जोड़ देना है। इस तरह से ये हमने दोनों शोल्डर पर सिलाई लगा लिया है। अब इसके बाद बराबर से कपड़े को रखना है। यहाँ पे हम सीने का नाप डालेंगे, नीचे की साइड कमर का नाप डालेंगे। तो सीने का नाप हमें यहाँ पे डालना है। तो जितना भी आपका सीना है उसका हमें दूसरा भाग करके लेना है। सेम ऐसे ही कमर का भी निशान लगाना है। तो जितना कमर है उसका दूसरा भाग करके निशान लगाना है। अब हम कमर वाले निशान से और सीने वाले निशान से ऐसे निशान मिलाएंगे और निशान मिलाने के बाद यहाँ पे हमें सिलाई लगा देनी है इस तरह से। तो डबल सिलाई यहाँ पे आप चला दीजिएगा, जिससे कि अगर कभी ढीला करना हुआ तो ढीला हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, जो हमारा फ्रंट पार्ट वाला मार्जिन है वो बराबर नहीं है तो उसको बराबर करना है और जो बैक पार्ट वाला है ज़्यादा तो बस उसको ऐसे फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे, जिससे हमारे धागे वगैरह निकलेंगे नहीं और अच्छी फिनिशिंग के साथ में हमारे blouse भी दिखेगा। तो इस तरह से ये फिटिंग कंप्लीट हुई। सेम ऐसे ही दूसरे साइड भी हमने फिटिंग डाल दिया है। अब दोनों साइड फिटिंग डालने के बाद यहाँ पर हमें अपनी स्लीव्स जोड़नी है। तो जैसे हमने स्लीव्स को सीधी करके रखा था वैसे ही लेना है और blouse को हमें उल्टा करके लेना है, ठीक है। तो जो हमारा फ्रंट पार्ट की साइड जो हाफ इंच हमने डाउन किया था तो उसको ऊपर की साइड को रखना है। तो इस तरह से पता चला हमारी ये स्लीव्स इधर की है और ये स्लीव्स इधर की है, ठीक है। अब जो हमारी ये स्लीव्स है तो इसको हम अपने आर्म होल के अंदर ऐसे डालेंगे। तो दोनों की गोलाई बराबर से मिलाते हुए इस तरह से डालना है।
ऐसे हमें दोनों की गोलाई बिल्कुल बराबर होनी चाहिए। अगर कहीं कम ज़्यादा हो रहा है थोड़ा बहुत, अगर हाफ़ इंच का फ़र्क आ रहा है तो आप वहाँ पे जो ज़्यादा है, एक्स्ट्रा है, तो उस गोलाई पे आप सिलाई लगा सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर इनको दोनों को मिलाया और मिलाने के बाद सिलाई से इस तरह से पहले इसको नाप लेना है कि दोनों की गोलाई बराबर है या नहीं। बस इसी तरह से हमें यहाँ पर हाफ़ इंच का मार्जिन लेते हुए पूरे गोलाई पे सिलाई लगा देना है। तो देखो इस तरह से हमने पहले पूरा नाप लिया कि कितना आ रहा है। तो देखो ये हमारी पूरी गोलाई बिल्कुल बराबर है। फिर से हमारी सिलाई में सिलाई मिल चुकी है। हमने सिलाई से सिलाई मिलाते हुए यहाँ पर अभी चेक किया तो इस तरह से ये हो गया। अब हम देखो यहाँ पर कोने में सिलाई कैसे लगाएंगे तो वो भी देख लेते हैं। जो हमारा मार्जिन है ना फ्रंट पार्ट का, यानी कि blouse का जो मार्जिन है उसको हमें फ्रंट पार्ट की साइड को फोल्ड करना है। तो blouse वाली सिलाई फिटिंग की और स्लीव्स वाली फिटिंग की सिलाई दोनों को मिलाना है। मिलाने के बाद मार्जिन को इस तरह से हम फोल्ड करेंगे और फिर इसके स्लीव्स वाली को उसके अपोजिट साइड इस तरह से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर ऐसे तीरा बना के ऐसे फोल्ड कर लेंगे, हाथ से दबा लेंगे। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए पूरे गोलाई पे सिलाई लगा लेंगे। तो बस यहाँ पर हमें ना ही blouse वाला कपड़ा खींचना है और ना ही स्लीव्स वाला, बराबर से दोनों में सिलाई लगा लेना है। तो इस तरह से हमारी स्लीव्स बनके तैयार हो जाएगी। ये हमारी स्लीव्स हमारी लग चुकी है, देख सकते हो आप हमारा जो मार्जिन है इसी तरह से वैसे ही फोल्ड होके सिलाई लगी है। अब जैसे हमने ये वाली स्लीव्स तैयार किया है, सेम ऐसे ही दूसरी स्लीव्स भी तैयार कर लेंगे। तो इस तरह से ये हमारी दोनों स्लीव्स तैयार हो गई हैं। अब हम इनको आपको सीधा करके दिखा देते हैं। तो देखो इस तरह से स्लीव्स हमारी लग के कंप्लीट हो गई हैं। अब हम यहाँ पर देखो यहाँ पर हमें नीचे बॉटम फोल्ड करना होगा, तो इसके लिए हमको इसको बराबर से कट कर देना है। ये हमने यहाँ पर कट कर दिया और जो हमने बीच में यहाँ पे सिलाई डाली थी, हुक लगानी है, तो उसको हमने खोल दिया है। अब खोलने के बाद नीचे का हम बॉटम फोल्ड करेंगे। तो देखो जब हमने कटिंग किया था तो आपको बताया था कि ये जो हमारा बराबर से कपड़ा नहीं, यहाँ पे हमारा बराबर अलग से पट्टी फोल्ड करनी होगी, क्योंकि अगर हम यहाँ पर डायरेक्ट फोल्ड करेंगे तो फिर हमारी डिज़ाइन आधी चली जाएगी। तो हम यहाँ पर अस्तर वाला कपड़ा ले लेंगे इस तरह से पट्टी को और बस यहाँ पर बराबर से रखेंगे। रखने के बाद यहाँ पर इस तरह से एक पैर का मार्जिन लेते हुए पूरे ही पट्टी को सिलाई लगा देनी है अपने बॉटम के नीचे। और यहाँ पर हम इस तरह से आगे से फिर फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे और फिर इसको हम इस तरह से ओपन करेंगे। जो हमारा मार्जिन है उसको हम अपने पट्टी की साइड को फोल्ड करते हुए सिलाई लगाएंगे। ये हमारी सिलाई लग चुकी है। अब हम इसको ऐसे अंदर की साइड को फोल्ड करेंगे और ऐसे फोल्ड करने के बाद फिर से ऊपर की साइड को ऐसे फोल्ड कर देंगे। पूरी इस पट्टी को अंदर की साइड को फोल्ड कर देना है और ऊपर से बड़े बखिया से सिलाई लगा देना है, क्योंकि बाद में यहाँ पे हमें तुरपाई करनी होगी। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर पूरे में सिलाई लगा लिया है, नीचे का बॉटम फोल्ड कर दिया है।
अब हम यहाँ पर अपना गला कंप्लीट करेंगे, पाइपिंग लगाएँगे। तो उसके लिए जो हमने और पट्टी कट किया था तो और पट्टी लेना है। तो यहाँ पर हमने ये पट्टी ली, तो जैसे हमने और में कट किया था वैसे ही और में इसे जोड़ना है। तो इस तरह से ये हमने आगे से पहले थोड़ा सा जो धागे वागे निकले हुए होते हैं बस उनको कट करना है, जिससे हमारी सिलाई अच्छी लगे। तो इस तरह से ये हमने आगे से थोड़ा सा कट किया वैसे ही तिरछे में ही, और बस यहाँ पर और में ही यहाँ पे सिलाई लगा देना है। ये हमने सिलाई लगाया तो ये हमारी पट्टी जुड़ चुकी है। अब जुड़ने के बाद इसको हम क्या करेंगे, आगे से इसको आगे से पकड़ेंगे, पकड़ने के बाद आगे से बराबर से कट कर देंगे इस तरह से। तो ये हमने यहाँ पर कट किया। कट करने के बाद अंदर की साइड को इसको फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद फिर से हमने इसको ऐसे अंदर की तरफ को फोल्ड किया। डबल फोल्ड कर लेना है, उल्टा साइड अंदर की साइड को हो और सीधा साइड बाहर की साइड को। अब हमको इसको अपने गले के ऊपर रखना है पट्टी को, और हाँ बिल्कुल एक पैर का मार्जिन लेते हुए पूरी पट्टी को गले पे लगा देना है। तो और आगे से जो भी एक्स्ट्रा पट्टी होगी उसे हम कट करके निकाल देंगे। तो इस तरह से ये हमारी पट्टी लग चुकी है। अब यहाँ पर जो धागे वगैरह निकले होते हैं इनको हम बराबर से कट कर देंगे। जहाँ पे भी मोटे कपड़ा मार्जिन होगा वहाँ पे हमें कट कर देना है, जिससे हमारी पाइपिंग पूरी बराबर आए। अब कट करने के बाद जो हमारा मार्जिन है उसको हम पट्टी की साइड को फोल्ड करेंगे और फिर आगे से इसको हम इस तरह से एक रोल बनाएंगे, यानी कि पाइपिंग का शेप देंगे। तो जो हमारा मार्जिन है पूरा अंदर की साइड को फोल्ड करके इसके अंदर डाल देना है पाइपिंग के। और देखो उल्टी साइड बिल्कुल भी मार्जिन हमारा नहीं होना चाहिए। अब हम यहाँ पर ऊपर से पूरे में सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरह से ये हमारी पाइपिंग कंप्लीट हो जाएगी। तो बस ऐसे ही हमको घुमा घुमा के पूरे में सिलाई लगा लेना है, यानी कि मार्जिन हमें पूरे पाइपिंग में भर देना है। इस तरह से ये हमारी पूरी पाइपिंग कंप्लीट हो गई है फ्रेंड्स। आप देख सकते हो, उल्टे साइड देख सकते हो कितनी अच्छी फिनिशिंग के साथ में हमारी पाइपिंग कंप्लीट हुई है। ये देखिए, तो जो हमारा मार्जिन है वो बाहर की साइड बिल्कुल भी नहीं है, पूरा पाइपिंग के अंदर चला गया है और इतनी फिनिशिंग के साथ में हमारी पाइपिंग कंप्लीट होती है। अगर आप इस तरह से बिल्कुल पाइपिंग बनाओगे तो आपकी भी पाइपिंग बहुत ही अच्छी बन के तैयार होगी। तो ये हमारे गले की पाइपिंग कंप्लीट हो गई, पूरा blouse हमारा बन के रेडी हो गया है। बस इसमें हुक तुरपाई और आई बची हुई है तो बस वो कंप्लीट करना है। तो इस तरह से अगर आप blouse बनाओगे तो आपका भी blouse बहुत ही अच्छा बन के तैयार होगा। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना, और वीडियो पसंद आया है तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन भी प्रेस कर देना, जिससे आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सकेगी। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।